हलो एब्रिवान वेल्कम टू और नियू टॉपिक आज का जो टॉपिक है वो है फायर प्रॉक्सिमिटी सूट ठीक है जैसे कि आपको पिच्चर में दिखी रहा होगा जो फायर मैंस हैं उन लोगों ने कुछ एक सिल्वर कलर का कुछ तो भी पहना हुआ है उसे बोलते हैं फ फायर प्रॉक्सिमिटी सूट क्यों पहना जाता है क्या इससे हेल्प मिलती है इन सब के बारे में बात करेंगे तो सबसे पहली बात आग जो है फायर जो वह बहुत ही खतरनाक होती है ठीक है अब माल लीजे आग जल रही है और आपने कुछ भी मतलब नॉर्मल क्लॉट्स आपने वेर किये हुए हैं और उसके अलावा आपके पास कोई भी एक्यूपमेंट नहीं है और आपको अब आग में जाना है मालीजा को से एक ब्लैंकेट है ठीक आप ब्लैंकेट ओड के आग में जाएंगे तो अगर जाते हैं तो क्या उससे श्यारटी रहेगी कि आप अगर जाना पड़ जाए तो यह आपको हेल्प करेगा आपको विदाउट एनी हार्म यह अगर आप किसी को बचाने जाते तो आपको आग में जाते हैं तो आपको चोट नहीं लगेगी अब किसी भी तरीके की आग से नहीं जलेंगे ठीक है तो जो फायर प्रॉक्सिमिटी से अगर वो आंक के पास में काम कर रहे हो और एक्स्ट्रीम टैंपरेचर है वहाँ उससे बचाने के लिए काम में लिया जाता है ज्यादा तर यह एरक्रफ्टस सब्सक्रंगा जाता है तो आंप destक है कि जैससा है आप इसको जैसे कि कहीं पर आग लग जाती है किसी के घर में आग लग जाती है कहीं भी तो उसमें भी यूज़ कर सकते है पर सब के नाम जो डिफरेंट होते हैं तो फायर प्रॉक्सिमिटी सूट जो रहता है वो कब पहले बार पनाया गया था और पहना गया था वो था 1930 से यह स्टारोऑ खूआ थह किसमें जो बना गया था यह बनाया गया था थो घो एसी लिए से एस्बिटव सूट भी बोला जाता है रह तो इसका जो देखें क्या होता है इसको पहन के जब वह आग में जाते हैं तो आपको एक बीजाट भी लेना होता क्योंकि इस इस सूट को पहनने के बाद आपको आग में जाके आपको आग से कोई हाम तो नहीं होता हां पर सांस लेने में प्रॉब्लम बिल्कुल हो सकती है तो सांस लेने में जो प्रॉब्लम होगी उसके लिए हम क्या करेंगे हम बीए सैट लेके जाएंगे ब्रीफिंग अपरेटर्स चीक है ब्री एर क्राफ्ट में डेस्क्यू आप कर सकते हैं तो सूट को आप जब भी बार कर लेते हैं प्रॉक्समीटी सूट किसके लिए Qual więc irsanee categoo ए ऐसे की सीच लिए लिए तो उसjing के लिए इन ट्री अर हीटेड बीड एरिया के लिए जिसके अपको और जूहरा हीटेड एरिया एक का है लागए बिलकुली तो उसके लिए क्या आपकों वाइध की जाते हूँ तो अब भी आज है बात करे तो जो सिर्फ तो log go देबारे में आज बात करेंगे उसके बाद complete proximity protection है ये बारे में ऐसमीट में पूरा आप एरक्राफ रस्क्यू और फायरफायतिंग के लिए अगर यूर्ञ करते हैं तो ये पूरा एक proximity complete proximity suit is ok इसमें आपको hi helmet मिलेगा आपके ula com I L कि आप रहेंगे आपको बू डिये जाएंगे आपको कहीं से कहीं तक भी आग में अगर आप जाते हैं तो आपको कोई नुकसान ना पहुंचने पाईये इस विज्टल को पहनने के बाद यह देफिने ली है कि अपको आग से कोई हार्म नहीं होगा ठीक है क्योंकि ये proximity suit जो बनाया है इसलिए गया है कि इसे पहन के आप जो इंसान जो है जो फार मैं जो है वो आग में work कर सके ठीक है किसी भी heated area में क्योंकि अगर आप heated area में भी जाद है तो भी आपको जलने के chances तो रहते ही रहते हैं तो proximity suit पहनने के बाद ये सारी चीज़ें आपको face नहीं करनी पड़ेगी ठीक है तो ये जो था ये जो मैंने आपको आज topic बताया ये proximity suit से related था fire proximity suit इस तरीके से और भी suits रहते हैं जिनके बारे में भी हम discuss करेंगे पर आज के लिए fire proximity suit बताया क्योंकि आग में जब हमको जाना नहीं है तो हम वो कैसे बचाएं तो हम ये suit wear करने के बाद हम उस इंसान की जान easily बचा सकते हैं ठीक है तो ये मैंने आज आज आपको fire proximity suit के बारे में बताया इसका material कौन सा होता है ये बताया कब से ये start हुआ था ये बताया आप इसको basically किस यूज में ले सकते हैं वो बताय fire fighting इसके लिए जैसे कि आप बिल्कुली आग में जाके आपको आग को बुजाना है तो उसके लिए भी आप यूज करें इसको ठीक है so thank you